नमस्कार MPCG24 समाचार में आप सभी का स्वागत है। पाथरगांव में सीना ठोककर ठेकेदार कर रहा अनियमितताएं, पंचायत की राशि दोबारा होगी बर्बाद। सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार क्षेत्र में जनहित के कार्य सिर्फ कमाई का जरिया भर हो गए हैं। शासन से जनप्रतिनिधियों द्वारा शासन के माध्यम से कराने वाले ठेकेदारों को नजर आता है, उन्हें यह नहीं दिखाई देता कि आखिर कार्य की गुणवत्ता में सुधार किया जाना चाहिए। ऐसी ही कहानी बयां करता है पाथरगांव, जहां अनेक परेशानियों का ऐसा आलम है कि ग्रामीण भी परेशान हो चुके हैं। पहुंच मार्ग और पुल बदहाल। पाथरगांव से बाजार टोला पहुंच मार्ग चट्टानों के बीच बने पथरीले मार्ग से होकर गुजरता है, जिसके चलते अनेक वाहन पंचर हो जाते हैं। इस संबंध में सरपंच मीरा एड़े ने बताया कि उक्त मार्ग का प्रस्ताव भेजा जा चुका है, लेकिन अब तक कोई हल नहीं निकला है। इसके बाद बाजार टोला पहुंचते ही जयस्तंभ चौराहे पर बारिश के दिनों में दलदल और पास ही स्थित ऐसा सभा मंच है जिसका तल कभी भी धंस सकता है और यदि किसी कार्यक्रम के दौरान ऐसा हुआ तो हादसा होना लाजमी है। इसके अलावा पाथरगांव से अमेड़ा जाने वाले मार्ग पर बना पुल अपनी दुर्दशा की कहानी बयां कर रहा है और यह कभी भी हादसे को अंजाम दे सकता है। ठेकेदार के कारण जनता का पैसा बर्बाद। सभा मंच के मामले में सरपंच मीरा एड़े का कहना है कि अब जो बन गया सो बन गया। इस सभा मंच के पुनर्निर्माण हेतु ठेकेदार शेखर सातपुते को बता दिया गया है। वहीं जब उनसे पूछा गया कि इस निर्माण के लिए निधि कहां से व्यय करेंगे तो उनका जवाब था पंचायत से ही निधि व्यय की जाएगी। ऐसे में यह तो स्पष्ट है कि ठेकेदार की घटिया कार्य प्रणाली का खामियाजा एक बार फिर जनता के पैसों से भुगतान किया जाएगा। सड़क निर्माण में भारी अनियमितताएं। वहीं हाल ही में सड़क ठेकेदार शेखर सतपुते के द्वारा सीसी रोड का निर्माण किया जा रहा है। उक्त ठेकेदार से निर्माणाधीन सड़क की कुल लागत पूछी गई तो वह बता नहीं पाया। वहीं इस सड़क के हेतु पाइप का इस्तेमाल क्यों नहीं किया गया, पूछने पर ठेकेदार बंगले झांकते रहा और इसके लिए ग्राम पंचायत के सचिव को फोन पर पूछता रहा। वर्तमान में बनाई जा रही सड़क के दरारें स्पष्ट दिखाई दे रही है और इसे ढकने के लिए लीपापोती का काम भी बदस्तूर जारी है। उक्त ठेकेदार द्वारा जितनी भी सड़कें बनाई गई है सभी की जांच की जानी चाहिए, क्योंकि प्राप्त जानकारी अनुसार उक्त ठेकेदार की अधिकतर सड़कें छह माह से एक वर्ष के भीतर अपनी घटिया गुणवत्ता का प्रदर्शन स्वयं कर देती है।
इनका कहना है, पहले चौराहे पर मिट्टी डाली गई थी, अब मुरुम डाला गया है। यहाँ के लोग इतना उपद्रव करते हैं, क्या बताएँ। कोई सरपंच और सचिव वहाँ बैठा रहेगा क्या? मेरे घर में सभा मंच बहुत दूर है, मैं रोज आना जाना नहीं कर सकती। वहाँ सभा मंच को दोबारा बनवा देंगे। देवी मंच के पास बन रहे सभा मंच को भी करवा लेंगे दुरुस्त, उसमें क्या बड़ी बात है। गोंडी टोला रोड भी शिकायत हुई, हमने उनको बोला अच्छा सीमेंट लाया करो क्योंकि चलना तो मेरे को भी है। मीरा एड़े, सरपंच पाथरगांव। ठेकेदार द्वारा बिल्कुल घटिया काम गांव में किया जाता है। इंजीनियरों द्वारा सभी सड़कों की जांच की जानी चाहिए और ग्राम की राशि का दुरुपयोग किया जा रहा है, इसके लिए जिम्मेदारों द्वारा उचित कार्यवाही की जानी चाहिए। युवराज पटेल, ग्रामीण पाथरगांव, लांजी से MPCG 24 समाचार के लिए पवन कश्यप की रिपोर्ट।
कौन सी रोड है ये?
ये मुरान टोला प्लस बाजार टोले को जोड़ने वाला रोड है जोड़ने वाला रोड है ये।
क्या समस्या है इस रोड की?
समस्या है कि छह महीना हो गया रोड बनाई है।
जी।
और छह महीने के अंतराल में ये देखिए अभी साइडिंग नाम नहीं हुई है। जैसे गाड़ियाँ आवक जावक जब होती है तो साइड देने के लिए यहाँ पर जगह नहीं होती। दूसरी चीज अभी रोड बना है आप देख रहे हो स्थिति देख रहे हो। छह महीने में एक गिट्टी बाहर आने लगी है। ये हाल है कहाँ के जी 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 जी।
मत, खराब मटेरियल का यूज किया गया है। मैम क्या नाम है आपका?
श्रीमती मीरा मेंगरा जेड़े।
आप इस गांव की सरपंच हैं।
हाँ।
आपको इस गांव की जो समस्या है उससे आप अवगत हैं?
अवगत तो है भैया, पर वो क्या है, अवगत है, सबको साफ सफाई करवाई मैंने, सब करवाई। यहाँ के जनता ही ऐसी है कि वो पूरा ना कूड़ा करकट लग करके रखते हैं। तो
जयस्तंभ चौक में बाजार टोला जो जयस्तंभ चौक है वहाँ पर पूरा मुरुम से कीचड़ जमा हुआ है।
हाँ तो वो
वहाँ के लोगों को बताया कि सफाई वहाँ पर हमने बहुत बार शिकायत कर लेकिन उसमें कोई निराकरण नहीं किया जा रहा है।
तो अब भी मैंने उनने शिकायत अभी करवाए, वो मुरु जो आम्बेड़ा रोड बना ना, तो वो उनने वहाँ क्या काम किए वहाँ के लोगों ने कि वो जो मट्टी आती थी वो मट्टी डलवा दिए, इसके कारण वहाँ कीचड़ हुआ। तो अभी वहाँ मुरुम डलवाए हमने दो तीन ट्राली।
और दूसरी चीज ये बाजार टोला में जो अभी सभा मंच बना दो लाख रुपए की लागत से और दो महीने भी नहीं हुए उसको, और अभी हमने उसका जायजा लिया हमारी पूरी टीम ने, तो वहां पर ये देखा जा रहा है कि अभी से उसका फर्श पूरा बैठ रहा है और उसमें भरन बिल्कुल नहीं हुआ और जितना लेवल है उससे पूरा नीचे बैठ रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म। भरन हुआ भैया, भरन हुआ। आपको ये नहीं किसी ने बताया होगा नहीं हुआ करके, मैं खुद सभा मंच बनते वहाँ।
नहीं भरन हुआ है लेकिन उसमें दो इंच नीचे तक बैठ चुका है, उसकी लेवल तक नहीं है।
हाँ पहले ही बैठा था वो, एक ठेकेदार उसमें एक में दिए थे उसको करवाने के लिए, तो उसी ने किया था, तो उसके कारण बैठा था। लेकिन अभी जो बाद में बनवाया तो वो बहुत अच्छा बना है
जी। और कौन सा वाला?
वो वो सभा मंच चौक।
नहीं, लेकिन वही सभा मंच अभी हम देख के आ रहे हैं तो उसमें पूरा गड्ढा हो चुका है बीच से और साइड से भी जो जमीन है वो नीचे बैठ चुकी है।
भैया यहाँ के लोग इतने उपद्रव करते हैं कि जैसे वहाँ कोई नहीं रहते। अब सरपंच बैठा रहेगा क्या बताओ वहाँ, या कोई सचिव बैठा रहेगा, या कोई ये पंचल बैठे रहेंगे, कोई बैठा नहीं रहेगा।
जी। नहीं नहीं नहीं।
मेरे गाँव से बहुत दूर है, आपने भी देखे।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ मैं तो रोज जाना आना नहीं कर सकती वहाँ, और बिना बाइक के मैं जा नहीं सकती, पैदल तो चल ही नहीं सकती मैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी। तो ये आप जो बोल रहे हो उपद्रवी के, लेकिन वो जो है वो बरसात के कारण बैठा है, क्योंकि हम लोग ने अभी इसका पूरा मुआवजा लेकर आए हैं, पूरा मुआयना करके आए हैं।
हम्म। हाँ।
वो बरसात की नमी के कारण मिट्टी नीचे बैठ गई, जिससे वो फर्श में गड्ढा हो चुका है।
हम्म तो उसको बनवा देंगे और डबल से।
तो लेकिन उसको तो मैम आप बताइए, दो लाख रुपए की लागत से बना, दो महीने नहीं हुआ। और दूसरा ये देवी मंदिर,
हम्म तो भैया वहाँ से तो हम यानी सरपंच को मिलता है, बोलते हैं सरपंच को तो एक भी पैसा नहीं मिला। और नो
नहीं नहीं वो इस पर कोई बात नहीं। और जो दूसरा अभी देवी मंदिर के पास जो भवन का काम चालू, अपना सभा मंच का काम चालू है, वहां पर भी अभी से पानी रिस रहा है, वहां पर अभी फ्लोरिंग का वही हाल है,
हाँ। हाँ। पानी इसलिए रिस रहा है वहाँ कि वो बनते समय में यानी थोड़ा सा तिरछा हुआ था बोलते। उसके बाद में उनने वो फ्लोरिंग वगैरह और भरे। हमने बोले भैया उसको सीमेंट और यानी भर दो,
लेकिन फिर भी वहां से अभी पानी रिस रहा है।
नहीं तो उसको करवा लेंगे दुरुस्त, उसमें क्या बड़ी बात है।
नहीं आप वो करवा लेंगे, लेकिन उस टाइम से जो हुआ है, मतलब ये टोटली पैसों का वेस्ट होगा ना, फिर से आप उसमें लागत लगाएंगे।
लागत लगाने की बात नहीं, थोड़ा बहुत काम है उसको। और यहाँ तो क्या है, शिकायत तो शिकायत हो रही है। अभी वो गोंडोला के रोड की भी शिकायत हुई, लेकिन हमने भी उसको जो करवाते हैं हम काम उनसे, उनको भी बोल दिए कि अच्छा सीमेंट लाया करो, अच्छा ये करो, हमारे गांव का काम है, हमको मालूम है कि कैसा बनना चाहिए, क्योंकि चलना तो मेरे को भी है।
जी। जी। और जो अमेड़ा से जो रामपुरा जो रोड जुड़ती है, उसके बीच में एक पुलिया है जो बहुत ही जर्जर हो चुका है, वहां पर बीच में बहुत बड़ा गड्ढा हो चुका है, वो उसका कार्य अभी तक नहीं हुआ।
हाँ उसका कार्य सरपंच के इसमें नहीं है।
कौन सा हमारा रामपुरा वाला तो है नहीं अपने पंचायत में।
हाँ रामपुरा वाला नहीं है, वो बाजार टोले वो कल्पाथरी में है रामपुरा वाला।
जी।
और जो अमेड़ा वाला है वो इधर है, यानी झिंगुटोला की तरफ है हमारे पंचायत से, लेकिन हाँ
वो हाँ।
पीडब्ल्यूडी में।
पीडब्ल्यूडी में है। और उसका काम पीडब्ल्यूडी ने तभी रोड बना है ना, आपने भी देखे होंगे रोड बना, तो उसको मैंने बोली भी थी झिंगुटोला वालों से कि पंद्रह बीस लोग चलो हिना दीदी के पास में, और उसका कार्य हम मैंने उसको पुलिया को उठवाएंगे, तो कोई ध्यान नहीं देते
हाँ हाँ जी। अच्छा। और और जो रमेश मेश्राम के घर पे जो पानी जमा हो रहा है, उसके सामने से नाली नहीं है, वो कब तक क्या हो जाएगा उसका निराकरण? जो नाली नहीं है उसके।
ना।
नालियां हर साल खुदा के होती है, नालियां वो पैक कर देते हैं।
बताई ना मैंने आपको कि वही है ना यहाँ समस्या है।
हाँ, नालियां सफाई होती है, हर साल सफाई करते हैं, खोद के कच्ची नाली है,
सरपंच को दोष देते हैं, सरपंच को दोष देते हैं यहाँ, यानी गांव के लोग साथ अगर रहे तो यानी सरपंच सब चीज कर सकता है।
जी।
उनकी भी कोई जिम्मेदारी
अभी हम
लेकिन
बनती है ना।
बहुत से लोगों से लेके सब आपके साथ है, सबने आपके बहुत अच्छा काम करा, आपकी तारीफ की है। बस कुछ कुछ समस्याएं हैं आपकी गांव की जो
छोटी मोटी तो बनती
हाँ
बहुत ब-, जो बहुत बड़ी समस्या है बन चुकी है अभी।
है भैया, वो तो देखभाल भी करेंगे तो।
हम्म,
बरसात के टाइम पे ही रोड का समझ में आता है। और जो रोड अभी जो है हमने देखे, हम खुद आए, वो जो एक जो गोंडी टोला से राइट में जो रोड जाती है वहाँ बीच से फट चुकी है, दरारें आ चुकी है उस रोड में। उस रोड का भी काम वहाँ के लोगों के द्वारा बताया जा रहा है कि वहाँ पर घटिया मटेरियल का उपयोग हुआ है।
हाँ कौन सा वाला?
गोंडी टोला से जो एक रोड गई है सीधी गई है और एक लेफ़्ट में जाती है जो कच्ची रोड पे मिलती है।
वो वहाँ बाज़ार टोला जाती है वाले रोड।
हाँ वाली रोड जो कच्ची रोड से मिलती है वहाँ पर भी बीच से पूरी रोड फट गई है और उसको छह महीने
भाई हाँ तो वो फटने का कारण यह है जैसे ज, नहीं जैसा बना हो रोड वहाँ से गाड़ी ले जाना मोटरसाइकिल ले जाना
कीचड़ था ना उसमें
हाँ
दो दिन नहीं रुके रो लोग।
वहाँ बंद किए ट्रैफ़िक बंद किए फिर भी
वहाँ के लोगों के द्वारा बताया गया
हाँ।
लोगों ने बंद नहीं किया।
कि यहाँ पर सिर्फ़ लोग ज़्यादा आवाजाही नहीं होती बड़े वाहन वहाँ से नहीं जाता। वहाँ के लोगों का ये कहना है।
नहीं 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 वहाँ गाड़े वाड़े सब चलाए उनने दो दिन नहीं रुके।
वहाँ ने पकने ही नहीं दिए उसको।
मैं भी थी मौजूद। मैंने बोली भैया पकने दो उसको सीमेंट को उसके बाद में जाना फिर भी लोग नहीं माने तो हम क्या कर लेंगे उसको?
लकड़े डाल दिए थे उनको फेंक फाक कर दिए। क्या करेंगे अब उसको?
जी।
परिपक्वता होना होते तक भी नहीं रुकते
तो उम्मीद है कि ये जो अब ये समस्या है वो जल्द ही दूर हो जाएगी।
हाँ हो जाएगी दूर उसमें क्या
हाँ हो जाएँगे ना दूर कर लेंगे हम समस्या उसको।
क्या है कि और जो हाँ जो अपनी जो ये रामपुरा जो रोड है वहाँ पर रोड में जो पानी बह रहा है उसके आसपास से नाली की समस्या का भी लोगों का कहना आ रहा है।
हाँ। हम्म।
कल्पात्री की सीमा।
कलपात्री की सीमा है भैया वो।
तो वो कलपात्री पंचायत में
कल्पात्री पंचायत अलग है।
हाँ कलपात्री
आएगा।
कल्पात्री पंचायत।
पंचायत में।
जी धन्यवाद।